उठाओ फोन और बना दो अपनी बेस्ट टीम अपने स्किल पे at Skillfantasy, link in the description.
Lok Sabha चुनाव को लेकर samajwadi party के मुखिया akhilesh yadav ने पूरी तरीके से कमर कस ली है। सपा चीफ akhilesh yadav अपनी पूरी ताकत इन चुनावों में झोंक रहे हैं। इस बीच samajwadi party ने बदायूं लोकसभा सीट से shivpal singh yadav की जगह उनके बेटे aditya yadav को प्रत्याशी बनाया है। इससे पहले शिवपाल यादव ने खुद ही चुनाव न लड़ने की बात कहकर अपने बेटे को चुनाव लड़ाने की घोषणा की थी। वहीं अंबेडकर जयंती के दिन यादव परिवार के एक और सदस्य की राजनीति में एंट्री हुई और aditya yadav अपना पहला चुनाव लड़ने के लिए पूरी तरीके से कमर कस चुके हैं। मिशन दो हज़ार चौबीस में जुटी samajwadi party ने रविवार यानी कि चौदह अप्रैल को प्रत्याशियों की एक और सूची जारी की। इस सूची में बदायूं से चाचा शिवपाल यादव की जगह सपा ने उनके बेटे aditya yadav को अपना प्रत्याशी बनाया है। बता दें कि लोकसभा चुनाव के लिए सपा ने अब तक बयालीस प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया है, जिसमें से चार प्रत्याशी खुद यादव परिवार से हैं। अखिलेश ने परिवार से डिंपल यादव, रामगोपाल यादव के बेटे अक्षय यादव, धर्मेंद्र यादव और इसी के साथ साथ shivpal singh yadav को चुनावी मैदान में उतारा था। हालांकि शिवपाल की जगह अब शिवपाल के बेटे aditya yadav चुनाव लड़ेंगे और सियासी गलियारों में इसकी संभावना काफी ज्यादा तेज हो गई है कि खुद akhilesh yadav भी चुनावी जंग में नजर आएंगे। अगर ऐसा होता है तो यादव परिवार के कुल पांच सदस्य चुनावी मैदान में ताल ठोकते नजर आएंगे। जानिए कौन कहां से लड़ रहा है चुनाव। फिरोजाबाद से अक्षय यादव, मैनपुरी से डिंपल यादव, आजमगढ़ से धर्मेंद्र यादव, वहीं बदायूं से aditya yadav चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं बात अगर दो हज़ार उन्नीस लोकसभा की करें तो उस चुनाव में samajwadi party ने पांच सीटों पर जीत हासिल की थी। इन सीटों में दो सीटें परिवार के खाते में ही गई थी। दो हज़ार उन्नीस में मुलायम सिंह यादव मैनपुरी, akhilesh yadav आजमगढ़, डिंपल कन्नौज, धर्मेंद्र यादव बदायूं, शिवपाल अक्षय यादव फिरोजाबाद से चुनावी मैदान में थे। हालांकि शिवपाल यादव परिवार से अलग होकर चुनाव लड़े थे। वहीं दो हज़ार चौदह में मुलायम सिंह यादव मैनपुरी से, डिंपल कन्नौज से, अक्षय फिरोजाबाद से और धर्मेंद्र बदायूं से चुनावी मैदान में उतरे थे। मुलायम सिंह यादव ने दो हज़ार चौदह में भी दो सीटों से नामांकन दाखिल किया था, आजमगढ़ और मैनपुरी, लेकिन बाद में मैनपुरी सीट छोड़ दी थी, जहां से उपचुनाव जीतकर उनके परिवार के ही तेज प्रताप यादव संसद पहुंचे थे। यानी साफ है कि samajwadi party के चार लोग इस बार चुनावी मैदान में हैं और अगर akhilesh yadav उतरते हैं तो ये संख्या पांच तक हो जाएगी। देखना होगा कि samajwadi party की ये रणनीति उन्हें चुनाव में कितना फायदा दिलाती है। यूपी तक के लिए रजत कुमार की रिपोर्ट।